Hey guys, welcome back to our channel Shan auto. दोस्तों, होंडा की सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली स्पोर्टी मॉडल हॉर्नेट 2.0 अब और भी ज़्यादा स्पोर्टियर लुक, बेहतरीन फीचर्स और BS6 phase 2 के साथ लॉन्च होने वाली है। एंड अभी फ़िलहाल मार्केट से हॉर्नेट 2.0 ऑलमोस्ट डिसकंटिन्यू भी हो चुका है। सो, आज के इस वीडियो में हम हॉर्नेट 2.0 के ऑल न्यू वर्जन 3.0 के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसका लॉन्च आने वाले दो महीनों के अंदर ही कंफर्म हो जाएगी। तो चलिए देख लेते हैं कंपनी हॉर्नेट 3.0 में कौन कौन सी न्यू एलिमेंट्स को ऐड करती है, पावर और परफॉर्मेंस में कितना चेंजेस देखने को मिल जाएगा और प्राइस पहले से कितनी इंक्रीज होगी एटसेट्रा। बेसिकली होंडा की हॉर्नेट 2.0 मार्केट की काफ़ी अच्छी नेकेड स्पोर्ट्स सेगमेंट की मशीन है, जिसकी ओवरऑल लुक, स्टाइल, फीचर्स काफ़ी अच्छे हैं। इसके अंदर आपको फ्रंट की तरफ यूएसडी फ्रंट फॉग ऑफर किए जाते हैं, ऑल एलईडी लाइटिंग यूनिट है, लेकिन फिर भी बाइक के अंदर बहुत से एलिमेंट्स मिसिंग है, जिस वजह से ये अपने सेगमेंट की बाकी बाइकों के साथ कंप्लीट नहीं कर पाती है। जैसे कि एक 180 सीसी सेगमेंट की बाइक होने के बावजूद भी इसके अंदर सिंगल चैनल एबीएस ऑफर किया जाता है। इस प्रॉब्लम को डेफिनेटली इसके न्यू वर्जन में सॉल्व कर दिया जाएगा डुअल चैनल एबीएस को ऑफर करके, क्योंकि अभी एनएस और MT-15 जैसे मॉडल्स में भी डुअल चैनल एबीएस आ चुका है, तो कंपटीशन के लिए होंडा को डुअल चैनल एबीएस ऑफर करना ही होगा। बाकी आपको इस बाइक में सिक्स स्पीड गियर बॉक्स दी जाएगी, जहां अभी सिर्फ फाइव स्पीड गियर बॉक्स ही ऑफर किया जाता है। इस वजह से बाइक की टॉप एंड परफॉर्मेंस और माइलेज पहले से काफ़ी बेहतर होने वाली है। साथ में एयर ऑयल कूलिंग सिस्टम की जगह लिक्विड कूलिंग सिस्टम वाली BS6 phase two compliant एक 184.40 सीसी की single cylinder retuned engine offer किया जाने वाला है, जिस वजह से बाइक में पावर पहले से थोड़ा कम देखने को मिलेगा, लगभग 17 bhp तक की मैक्सिमम पावर। इसके अलावा आपको बाइक में न्यूली डिजाइन बॉडी ग्राफिक्स दी जाएंगी, न्यू कलर स्कीम होंगे और एक all new fully digital Bluetooth connected instrument console भी ऑफर किया जाएगा, जिसमें बाइक के सारे मेजर इंफॉर्मेशन शो होने वाली है। अब आते हैं बाइक के प्राइस की तरफ, तो ये बाइक अभी आपको 1.36 थाउजेंड के एक शोरूम प्राइस रेंज में अवेलेबल हो जाती है, जो बाद में लगभग 10,000 के अराउंड इंक्रीज होने वाला है।